पंद्रह हजार रुपए करोड़ के लिए मुकेश अंबानी का लोकल पर फोकस बना रहे तगड़ा प्लान। मुकेश अंबानी की Reliance Industries local currency bond के जरिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए एक दशमलव आठ बिलियन डॉलर जुटाने की योजना बना रही है। अगर यह योजना सफल होती है तो रिलायंस के लिए करेंसी में अब तक की सबसे बड़ी बॉन्ड बिक्री होगी। बता दें कि साल 2020 के बाद कंपनी पहला घरेलू बॉन्ड जारी कर पैसे जुटाएगी। लोकल करेंसी बॉन्ड क्या है? इसे घरेलू करेंसी बॉन्ड के रूप में भी जाना जाता है। यह किसी विशेष देश की स्थानीय मुद्रा में जारी और मूल्यवर्गित ऋण प्रतिभूतियां हैं। ये बॉन्ड आमतौर पर सरकारों, निगमों या अपने देश की अन्य संस्थाओं द्वारा जारी किए जाते हैं। वहीं बॉन्ड के मूलधन और ब्याज का भुगतान स्थानीय मुद्रा में किया जाता है। यह विदेशी मुद्रा बॉन्ड से अलग होते हैं। विदेशी बॉन्ड में मूल्य विदेशी मुद्रा में होता है और मूलधन या ब्याज का भुगतान उस विदेशी मुद्रा में किया जाता है। लोकल करेंसी बॉन्ड में निवेशकों को जारीकर्ता के क्रेडिट जोखिम के साथ साथ घरेलू ब्याज दरों में बदलाव से जुड़े ब्याज दर जोखिम का सामना करना पड़ता है। पैसे जुटाने पर रिलायंस का जोर। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक रिलायंस इंडस्ट्रीज विस्तार की होड़ में है। इसी कड़ी में कंपनी अपने तेल, गैस कारोबार से इतर रिटेल, टेलीकॉम, एनर्जी और फाइनेंस के कारोबार का विस्तार कर रही है। ऐसे में रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए पैसे जुटाना जरूरी हो गया है। इसी के तहत रिलायंस रिटेल अपनी हिस्सेदारी बेचकर कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी और केकेआर एंड कंपनी जैसे रणनीतिक निवेशकों को कारोबार में लेकर आ रही है। शेयर में तेजी। सप्ताह के चौथे कारोबारी दिन गुरुवार को रिलायंस के शेयर एक प्रतिशत से ज्यादा चढ़ गए। यह दो हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये के भाव पर कारोबार कर रहा था। बता दें कि रिलायंस इंडस्ट्रीज को क्रिसिल रेटिंग्स से ए ए क्रेडिट रेटिंग प्राप्त है। यह रेटिंग टाटा मोटर्स लिमिटेड की आ रेटिंग से ज्यादा है। हालांकि मूडीज और फिच ने रिलायंस इंडस्ट्रीज को क्रमशः बा दो और बी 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 रेटिंग दी है।